Class 11th physics unit 2, प्रक्षेप्य गति या projectile motion क्या है। बच्चों, आपने कोई तिर्यक दिशा में पत्थर फेंक कर देखा होगा तो पत्थर क्या होता है, जैसे आपने यहाँ से इस पत्थर को फेंका तो ये पत्थर ऐसा होता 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 कहीं ना कहीं ज़मीन पर दूसरी जगह जाकर गिरता है। तो इस तरह की जो गति होती है, जैसे तोप से छूटे हुए गोले की गति जो होती है, ये गति, या आपने फुटबॉल को किक लगाया और फुटबॉल जो है हवा में उड़ते हुए दूसरे स्थान पर जाकर गिर गया, या आपने क्रिकेट में बाउंड्री लाइन से थ्रो किया और विकेट कीपर को आपने थ्रो किया और विकेट कीपर ने उस बॉल को पकड़ा, ये गति आपकी क्या है, प्रक्षेप्य गति या projectile motion का ही उदाहरण है। मतलब ये हुआ कि जब भी आप किसी वस्तु को इस तरीके से फेंकते हैं, देखिए यहाँ पर, मतलब आप ऊर्ध्वाधर में नहीं फेंकते, ये ऊर्ध्वाधर दिशा है, ओ वाई दिशा जो है ऊर्ध्वाधर है और ये ओ एक्स दिशा जो है इसको क्षितिज दिशा कहते हैं। तो आप ऊर्ध्वाधर में नहीं फेंकते हुए ऊर्ध्वाधर के अलावा अगर किसी दिशा में किसी वेग से फेंकते हैं तो वो वस्तु क्या करती है कि इस तरीके से जाएगी और ऐसे होते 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 यहाँ चली आएगी। तो मतलब जब आप उसको ऊर्ध्वाधर से भिन्न किसी दिशा में किसी वेग से, सपोज you वेग से आपने इसको फेंका और किसी क्षितिज के साथ किसी एंगल पर, किसी कोण पर फेंका, सपोज थीटा कोण पर आपने इसको फेंका, तो आप देखते हैं कि ये वस्तु जो है वो इस तरीके से गति करती हुई आ, किसी अन्य स्थान पर जाकर गिरेगी। तो उसका जो प्रक्षेप्य का जो पथ रहेगा वो इस तरीके से रहेगा और वो यहाँ गिरेगी। तो ये गति है प्रक्षेप्य गति। जैसे आपने यहाँ से पत्थर फेंका और ये पत्थर इस तरीके से होता हुआ होता हुआ यहाँ आकर गिरा। तो प्रक्षेप्य गति की परिभाषा ये हुई कि जब भी किसी वस्तु को हम, ये यहाँ से आपने वस्तु फेंकी, किसी प्रारंभिक वेग से आपने उसको फेंका और ऊर्ध्वाधर के अलावा फेंका, मतलब ऊर्ध्वाधर में नहीं फेंका, ऊर्ध्वाधर के अलावा किसी अन्य दिशा में फेंका इस तरीके से, तो वस्तु ऊर्ध्वाधर तल में गति करती हुई पृथ्वी पर किसी अन्य स्थान पर गिरती है। तो वस्तु की इस गति को हम कहते हैं कि ये कौन सी गति है, प्रक्षेप्य गति है। और ये जो वस्तु होती है इसको हम बोलते हैं प्रक्षेप या projectile. ठीक है, मतलब ये जो ऊर्ध्वाधर से भिन्न किसी दिशा में फेंकी जाने वाली ये जो वस्तु है इसको हम कहेंगे प्रक्षेप्य। तो प्रक्षेप्य गति को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, projectile motion, और प्रक्षेप्य को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, projectile. तो ये projectile और projectile motion की बच्चों परिभाषा है। और हम, हमें बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है कि जब आप इसको यहाँ पूरी ताकत से इस तरीके से फेंकते हैं तो ये जो बिंदु है ये प्रक्षेपण बिंदु है, और इस पर क्या होगा, प्रक्षेप्य का वेग अधिकतम होगा, और यहाँ आकर ये क्या होगा, इसका वेग क्या हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा, और उसके बाद ये वस्तु इस तरीके से यहाँ गिरना शुरू हो जाएगी। तो प्रक्षेपण बिंदु पर प्रक्षेप्य का वेग अधिकतम और अधिकतम ऊंचाई पर जाने के बाद, मतलब यहाँ के बाद अब और ऊंचाई पर नहीं जा रही, तो अधिकतम ऊंचाई पर जाने पर उसका वेग क्या हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा। बच्चों, अगले वीडियो में हम प्रक्षेप का पथ परवलय होता है ये समझने का प्रयास करेंगे।